आलिय भट की वजहा से करन जोहर और दिव्यक होसला के बीच एक बहुत ही बड़ी कॉंट्रवर्सी स्टार्ट हो गई है। जी है आपको तो याद ही होगा कि दिव्यक होसला ने कहा था कि जिगरा मूवी का कलेक्शन फेक है और आलिय भट ने कलेक्शन बढ़ाने के लिए अपने ही पैसो से टिकेट खरीदे हैं जिस पर करन जोहर ने दिव्यक होसला को मुर्ख और रत कहकर बुलाया है जिस पर साथ ऐसा हो रहा है तो इंडस्ट्री में नई लोगों के साथ क्या होता होगा वैसे इस पर आप लोगों की क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताए